दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका परीक्षा खबरी में। आठ और नौ अगस्त की महत्वपूर्ण खबरों को देखेंगे। कल चूंकि नहीं दे पाए थे परीक्षा खबरी। नीरज चोपड़ा ने इतिहास रचा, ओलंपिक में जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीता। ये न सिर्फ स्वर्ण पदक है पहला भारत का आफ्टर थर्टीन ईयर, तेरह साल बाद ये व्यक्तिगत श्रेणी में पहला स्वर्ण पदक है। इसके पहले अभिनव बिंद्रा ने पिस्टल प्रतिस्पर्धा में जीता था उसे। लेकिन एक बात ध्यान देने वाली है कि ट्रैक एंड फील्ड में, अर्थात जो फील्ड में जो खेल होते हैं, चाहे दौड़ हो, चाहे वो लंबी कूद हो, ऊंची कूद हो, लॉन्ग जंप, हाई जंप, भाला फेंक जिसको जेवलिन थ्रो कहते हैं, हिंदी में भाला फेंक कहते हैं, डिस्कस थ्रो, ठीक है, इन सब में जो भी आउटर गेम्स, आउटडोर गेम्स जिसको कहते हैं एक प्रकार से, ठीक है, आउटडोर गेम्स भी कह सकते हैं ट्रैक एंड फील्ड को, इसमें अभी तक पदक ही नहीं जीता था भारत ने, आज तक पदक ही नहीं जीता था। अंजू बॉबी जॉर्ज लॉन्ग जंप में थोड़े से अंतर से चूक गई थी, कुछ प्रेशर उनके ऊपर आ गया था, क्या हुआ था। इसके पहले पीटी उषा और मिल्खा सिंह भी प्रयास कर चुके हैं, थोड़े अंतर से रह गए थे, तो उस अभी तक कोई पदक नहीं आ सका था। लेकिन जो आ, मतलब व्यक्तिगत श्रेणी में कोई पदक नहीं आ सका था। वैसे तो हॉकी में हमने पदक जीता है, बहुत स्वर्णिम इतिहास रहा है, ओलंपिक में लगातार स्वर्ण पदक जीते हैं, लेकिन वो ग्रुप मैच था। व्यक्तिगत श्रेणी में ट्रैक एंड फील्ड में ये पहला पदक भारत का है। बाकी अभी तक कुश्ती हो गया, वेट लिफ्टिंग हो गया, पिस्टल हो गया, राइफल हो गया और आपका निशानेबाजी हो गया, ये सब इंडोर गेम्स हैं जिसमें हम जीतते आए हैं। तो भारत के युवा जेवलिन थ्रोअर नीरज चोपड़ा ने, जो कि पानीपत हरियाणा से ताल्लुक़ रखते हैं, ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीत लिया है। गौरतलब है कि यह गौरतलब है कि यह ट्रैक एंड फील्ड में इवेंट में भारत का पहला पदक है। नीरज चोपड़ा की इस उपलब्धि पर राष्ट्रपति व प्रधानमंत्री समेत सभी गणमान्य लोगों ने उन्हें बधाई दी है। यह टोक्यो 2020 ओलंपिक में भी भारत का पहला स्वर्ण पदक है। नीरज चोपड़ा की बात करें तो हरियाणा के पानीपत के निवासी हैं, भाला फेंक प्रतियोगिता में हिस्सा लेते हैं। 20 वर्षीय नीरज चोपड़ा ने 2018 में, इसी वर्ष नहीं, 2018 में राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीता था। ध्यान रखिएगा, गोल्ड कोस्ट में जो हुआ था। राष्ट्रमंडल खेलों में उनका जेवलिन थ्रो छियासी दशमलव चार सात मीटर था। राष्ट्रमंडल खेलों में इन्होंने इतना दूर तक फेंका था। उससे पहले 2016 में वर्ल्ड जूनियर चैंपियनशिप में भी स्वर्ण पदक जीत चुके हैं। 2016 में दक्षिण एशियाई खेलों में भी बयासी दशमलव दो तीन मीटर के थ्रो के साथ स्वर्ण पदक जीता था। 2016 IAAF world under 20 championship में उन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। इस प्रतियोगिता में उन्होंने जूनियर वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया था। उस वर्ष जो ओलंपिक का रिकॉर्ड था स्वर्ण पदक जो जीता था व्यक्ति, उससे भी दूर इन्होंने भाला फेंक दिया था अपना।
तो ये सब रिकॉर्ड इनके नाम हैं। आपने भी फाइनल देखा होगा, कुल फाइनल में छः बार फेंकना होता है, छः में से जो सर्वोच्च स्कोर होता है उसी को गिना जाता है। तो इन्होंने नीरज चोपड़ा ने पहली बार में ही सर्वोच्च फेंक दिया था सत्तासी दशमलव जीरो छः मीटर। दूसरी बार जब इनकी बारी आई तो और ज़्यादा फेंक दिया, सत्तासी दशमलव पाँच आठ मीटर। इन्होंने स्कोर को अपने सुधारा, जिसको कोई भी प्रतियोगी छू नहीं पाया। तो अंततः स्वर्ण पदक भारत को दिलाने में कामयाब रहे। धृति बनर्जी बनी भारतीय प्राणी सर्वेक्षण की पहली महिला निदेशक। ध्यान रखिएगा, भारतीय प्राणी सर्वेक्षण जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? कलकत्ता में। ध्यान रखिएगा, नए निदेशक के रूप में डॉक्टर धृति बनर्जी की नियुक्ति को मंजूरी दी है। धृति बनर्जी एक वैज्ञानिक हैं। वह geography, taxonomy, morphology, molecular systematics में रिसर्च कर रही थी। भारतीय प्राणी सर्वेक्षण की बात करें तो जूलॉजिकल सर्वे और बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया दोनों ही जुलाई 2016 में इनकी स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय कोलकाता में, दोनों का मुख्यालय कोलकाता में है। इसमें 16 क्षेत्रीय केंद्र शामिल हैं और यह पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत काम करता है। इसे प्राणी अनुसंधान में प्रमुख भारतीय संगठन के रूप में स्थापित किया गया था। यह भारत में जीवों के सर्वेक्षण, अन्वेषण और अनुसंधान का अध्ययन का कार्य करता है। आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति ने 6 अगस्त 2021 को रिवर्स रेपो रेट को कितने प्रतिशत पर बरकरार रखने का फैसला किया है? तो repo rate 4%, reverse repo rate 3.35%, एकदम रट लीजिएगा, यही बरकरार है और सातवीं बार ऐसा यह मौका है जब कोई बदलाव नहीं किया गया है। आईआईटी रुड़की ने किस राज्य के लिए भूकंप पूर्व चेतावनी मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? आईआईटी रुड़की ने उत्तराखंड के लिए। तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रुड़की ने उत्तराखंड के लिए भूकंप पूर्व चेतावनी मोबाइल ऐप लॉन्च किया। Earthquake early warning mobile app इसका नाम है। आपदा की शुरुआत के बारे में लोगों को सचेत करेगी। यह भूकंप की शुरुआत का पता लगा सकती है और राज्य में महत्वपूर्ण भूकंप आने से पहले चेतावनी जारी कर सकती है। यह मोबाइल ऐप प्रोजेक्ट उत्तराखंड राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा प्रायोजित किया गया था। अमेरिका ने चीन के साथ बढ़ते तनाव के बीच किस देश को पहली बार हथियार बेचने को मंजूरी दे दी है? तो किसको? ताइवान को। ठीक है, तो अमेरिका ने चीन के साथ बढ़ते तनाव के बीच ताइवान को पहली बार हथियार बेचने को मंजूरी दी है। अमेरिका ने चीन के साथ बढ़ते तनाव के बीच ताइवान को पहली बार हथियार बेचने को मंजूरी दे दी है। ये पूछ सकता है, ध्यान रखिएगा। अमेरिकी विदेशी विभाग ने ताइवान को 750 अरब डॉलर के हथियार समझौते को मंजूरी दी। ताइवान के विदेशी मंत्रालय ने कहा कि यह निर्णय अमेरिकी सरकार की ताइवान के प्रति प्रतिबद्धता को दर्शाता है। अमेरिका ने यह फैसला ऐसा समय किया है जब चीन और ताइवान के बीच तनाव बढ़ता जा रहा है। ऐतिहासिक तनाव है, आप सबको मालूम ही होगा। ताइवान अपने आप को पुराना या वास्तविक चीन मानता है और चीन वो है, वर्तमान जो चीन आप देखते हो, जिसने ताइवान के जो तत्कालीन प्रमुख थे उनको भगा दिया था। वो जाकर ताइवान में उन्होंने शरण ली थी, तो उन्होंने वहाँ पर सरकार बनाई और उसे ही चाइना मानने लगे थे। तो वो ऐतिहासिक लड़ाई अभी तक चल रही है। गृह मंत्रालय ने ई जेल परियोजना के लिए राज्यों के केंद्रशासित प्रदेशों को निन्यानवे दशमलव चार नौ करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की है। इस परियोजना का उद्देश्य देश की जेलों के कामकाज का कंप्यूटरीकरण करना है। इसे सभी राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों में लागू कर दिया गया है। ई जेल एप्लीकेशन को राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र, इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय द्वारा विकसित किया गया है। टोक्यो 2020 में भारत के पदकों का सफ़र पूरा हुआ है। ध्यान रखिएगा, यहाँ से प्रश्न आएंगे ओलंपिक से जुड़े जितने भी सवाल हैं। भारत ने कुल सात मेडल इस बार जीते हैं, एक स्वर्ण, दो रजत, चार कांस्य पदक जीते हैं। समापन समारोह में ये पूछा जा सकता है कि किस खेल में भारत ने पदक नहीं जीता, तो ये, ये इस तरह का प्रश्न आ सकता है, तो ध्यान रखिएगा। जेवलिन थ्रो तो है ही, उसमें भी जीता है, आपके कुश्ती में जीता है, दो पदक कुश्ती में जीते हैं, हॉकी में एक कांस्य पदक जीता है, ठीक है, और बॉक्सिंग में एक पदक जीता है, एक पदक बैडमिंटन में जीता है। इसके अलावा किसी में पदक नहीं जीता है, इसलिए याद रखिएगा। तो भारत के सात पदक विजेता जो रहे उनके लिस्ट। समापन समारोह में ध्वजवाहक कौन है? कांस्य पदक विजेता बजरंग पुनिया, ये याद रखिएगा, पूछ सकता है। भारत के सात पदक विजेता जो लिस्ट है, नीरज चोपड़ा स्वर्ण पदक जेवलिन थ्रो, मीराबाई चानू रजत पदक भारोत्तोलन, रवि कुमार दहिया रजत पदक कुश्ती, पीवी सिंधु कांस्य पदक बैडमिंटन में, लोवलीना बारगोहेन कांस्य पदक मुक्केबाजी में, बजरंग पुनिया कांस्य पदक कुश्ती में, भारतीय हॉकी टीम कांस्य पदक। हॉकी टीम ये पुरुष हॉकी टीम थी, ध्यान रखिएगा। महिला हॉकी टीम इतिहास बनाने से थोड़ा सा रह गई, चूक गई थी। और ये भी पूछ सकता है कि जो उद्घाटन समारोह था उसमें कौन ध्वजवाहक था, तो इसमें पहली बार ऐसा हुआ था कि भारत के दो ध्वजवाहक थे, एक एमसी मैरी कॉम थी, ठीक है, मुक्केबाज, और दूसरे मनप्रीत सिंह थे जो कि हॉकी टीम के कप्तान। तो ये दोनों ध्वजवाहक थे भारतीय टीम के। पहली बार ऐसा हुआ कि भारत की तरफ से दो ध्वजवाहक थे ओलंपिक के जो उद्घाटन समारोह था उसमें। Coalition for disaster resilient infrastructure CDRI, आपको पता है कि ये दो अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का मुख्यालय भारत में स्थित है। उनमें एक CDRI है और दूसरा ISA है।
जो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन है उसका भी मुख्यालय भारत में स्थित है। तो आपदा प्रतिरोधी बुनियादी ढांचे के लिए गठबंधन में अब तक 25 देश और 7 अंतर्राष्ट्रीय संगठन शामिल हुए हैं। बांग्लादेश सीडीआरआई का नया सदस्य बना है, ध्यान रखिएगा। आपदा प्रतिरोधी बुनियादी ढांचे के लिए गठबंधन की बात करें तो सीडीआरआई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2019 में लॉन्च किया था। यह सतत विकास का समर्थन करने के लिए जलवायु और आपदा जोखिमों के लिए नई और मौजूदा बुनियादी ढांचा प्रणालियों के लचीलेपन को बढ़ावा देने के लिए स्थापित किया गया था। प्रधानमंत्री ने 23 सितंबर 2019 को संयुक्त राष्ट्र जलवायु कार्रवाई शिखर सम्मेलन में अपने भाषण के दौरान सीडीआरआई को लॉन्च किया था, ध्यान रखिएगा। हाउडी मोदी कार्यक्रम के बाद की बात है ये, ठीक है, वहाँ पर इन्होंने इसको लॉन्च किया था अमेरिका में। यह देशों, संयुक्त राष्ट्र एजेंसियों, निजी क्षेत्र, बहुपक्षीय विकास बैंकों और शैक्षणिक संस्थानों का एक अंतर्राष्ट्रीय गठबंधन है। इसका प्राथमिक उद्देश्य ध्यान रखिएगा, इसमें संयुक्त राष्ट्र एजेंसियां शामिल हैं, देश शामिल हैं, निजी क्षेत्र भी शामिल हैं, बहुपक्षीय विकास बैंक और शैक्षणिक संस्थान एक मंच पर आते हैं। इसका प्राथमिक उद्देश्य बुनियादी ढांचे के जोखिम प्रबंधन, वित्त पोषण, मानकों और रिकवरी मैकेनिज्म के क्षेत्र में अनुसंधान और ज्ञान साझा करने को बढ़ावा देना है। प्रधानमंत्री दक्ष पोर्टल और प्रधानमंत्री दक्ष मोबाइल ऐप अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है, ध्यान रखिएगा। केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने 7 अगस्त 2021 को doctor Ambedkar international centre Delhi में, ध्यान रखिएगा कहाँ पर, ये पूछता है, पीएम दक्ष पोर्टल और पीएम दक्ष मोबाइल ऐप को लॉन्च किया। ये है क्या? पीएम दक्ष पोर्टल और मोबाइल ऐप को सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन के सहयोग से विकसित किया गया है। ये एकदम रट लीजिएगा, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय। पिछड़े वर्गों, अनुसूचित जातियों और सफाई कर्मचारियों के लक्ष्य समूहों के लिए कौशल विकास योजनाओं को सुलभ बनाने के लिए इस पोर्टल और ऐप को लॉन्च विकसित किया गया है। इस पहल की मदद से लक्ष्य समूहों के युवा आसानी से कौशल विकास प्रशिक्षण कार्यक्रमों का लाभ उठा सकेंगे। पीएम दक्ष की बात करें तो इसका अर्थ प्रधानमंत्री दक्ष और कुशल संपूर्ण हितग्राही योजना है। यह योजना सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा वर्ष 2020-21 से लागू की जा रही है। इस योजना के तहत पात्र लक्ष्य समूह को कौशल विकास प्रशिक्षण कार्यक्रम के तहत प्रशिक्षण दिया जाएगा ताकि उनको अच्छी जॉब मिल सके। अब यहाँ पर एक बात मैं आपसे पूछना चाहूँगा, पदक तालिका में जो ओलंपिक की पदक तालिका है उसमें पहले स्थान पे तो अमेरिका रहा। अमेरिका ने उनतालीस स्वर्ण पदक जीते। स्वर्ण के आधार पर ही पदक तालिका में रैंकिंग दी जाती है, ध्यान रखिएगा।
ठीक है, वैसे भी अमेरिका सबसे ज़्यादा पदकधारी था, लेकिन चूँकि पदक स्वर्ण पदक ज़्यादा थे चाइना के, तो इसलिए चाइना शुरू से ही ऊपर सबसे रैंकिंग में था। लेकिन अमेरिका ने कल लास्ट डे पदक तालिका में इजाफा किया, स्वर्ण पदक उसने अर्जित किए और कुल उनतालीस स्वर्ण पदक उसके हो गए, टोटल 113 पदक। तो पहले स्थान पे काबिज हुआ। दूसरा स्थान चाइना ने अड़तीस पदक स्वर्ण पदक उसके और अट्ठासी जो कुल मिलाकर पदक रहे। हालांकि चाइना की पॉलिसी रहती है वो केवल स्वर्ण के लिए सोचता है, बाकी पदकों को वो बिल्कुल महत्व ही नहीं देता है। जीत गए जीत गए, नहीं जीते कोई बात नहीं, उसका मेन फोकस स्वर्ण पदक पे रहता है। फिर तीसरे स्थान पे जापान रहा, चौथे स्थान पे ग्रेट ब्रिटेन रहा, पांचवें पे ऑस्ट्रेलिया रहा। ये एकदम याद रखिएगा आप। भारत का कौन सा स्थान रहा? भारत का स्थान रहा अड़तालीसवां, ध्यान रखिएगा, भारत का स्थान अड़तालीसवां रहा। लेकिन हमारा प्रश्न ये है दोस्तों कि आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि इसमें रूस तो बैन था, रूस पे तो बैन था, ठीक है, डोपिंग जो कानून थे उसका उल्लंघन किया था अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का, तो उसको टोक्यो ओलंपिक से निलंबित कर दिया गया था पूरी तरीके से। मौका भी दिया गया था, सुधार नहीं हुआ। तो हालांकि चाइना पे भी हमेशा आरोप लगते आए हैं कि एक अलग तरह की डोपिंग करता है जिसको कोई जल्दी पकड़ भी नहीं सकता है। खैर, आरोपों की बात अलग है, लोग मेहनत भी करते हैं, ऐसी बात नहीं है। लेकिन आपको ये बताना है, प्रश्न मेरा ये है कि रूस किस नाम से जो है रूस के खिलाड़ी ओलंपिक में खेल रहे थे, ये आपको बताना है। और उस देश की, जिस देश के नाम से, जिस नाम से ये खिलाड़ी खेल रहे थे, उस काल्पनिक देश या तथाकथित देश का क्या नाम इसमें ओलंपिक में किस नाम या किस बैनर तले वो खेल रहे थे, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। बहुत अच्छा प्रश्न है, पूछ सकता है इस बार। और सबसे बड़ी बात है कि पांचवा स्थान ऑस्ट्रेलिया का नहीं है, बल्कि उसी देश का है जिसका मैं नाम पूछ रहा हूँ। छठा स्थान ऑस्ट्रेलिया का है, मतलब ब्रिटेन चौथे पे है, वो बीच में जिसका मैं पूछ रहा हूँ वो है, और छठे स्थान पे है ऑस्ट्रेलिया। तो ये बीच वाला कौन है, किस नाम से वो खेल रहे हैं, रूसी खिलाड़ी किस बैनर तले, ये आपको बताना है। प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान योजना, केंद्र सरकार ने 7 अगस्त 2021 को घोषणा की कि 2 अगस्त 2021 तक प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान योजना के तहत लगभग 5 करोड़ लाभार्थियों का नामांकित किया गया है और 4 करोड़ लोगों को प्रशिक्षित किया जा चुका है। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी के अनुसार इस योजना के तहत 2 करोड़ से अधिक महिला लाभार्थी पंजीकृत हैं।
सरकार ने मार्च 2022 तक 6 करोड़ लोगों तक पहुंचने का लक्ष्य रखा था। ध्यान रखिएगा, लक्ष्य 2022 तक 6 करोड़ लोगों तक पहुंचने का है। 5 करोड़ लाभार्थियों को ऑलरेडी नामांकित किया जा चुका है और 4 करोड़ लोगों को प्रशिक्षित किया जा चुका है, ये याद रखिएगा आप। अगर इस योजना की बात करें तो यह योजना राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले 6 करोड़ लोगों को डिजिटल रूप से साक्षर बनाने के लिए शुरू की गई थी। इसमें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अल्पसंख्यक, गरीबी रेखा से नीचे, महिलाएं, दिव्यांगजन, समाज के हाशिए के वर्ग भी शामिल हैं। यह योजना डिजिटल इंडिया कार्यक्रम के तहत शुरू की गई है। इस योजना के लिए पात्रता की बात करें तो यह योजना केवल भारत के, ध्यान रखिएगा, केवल जहां पर जिस स्टेटमेंट में आता है कहा जाता है वो गलत होगा, लेकिन हमेशा गलत नहीं होता है। केवल भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में लागू की जा रही, ध्यान रखिएगा। वे सभी परिवार जहां परिवार का एक भी सदस्य डिजिटल रूप से साक्षर नहीं है, इस योजना के तहत पात्र होंगे। लाभार्थी को डिजिटल रूप से निरक्षर होना चाहिए, तभी उसको साक्षर किया जाएगा। प्रत्येक पात्र परिवार में केवल एक व्यक्ति को 14 से 60 वर्ष के आयु वर्ग में प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। ध्यान रखिएगा, पात्र परिवार में एक व्यक्ति को। आज के लिए इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।